हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. और आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ उसका नाम है MOLOCH. ये हॉरर थ्रिलर मूवी 2022 में रिलीज हुई थी। और अगर हम इसकी रेटिंग्स की बात करें तो इसकी IMDb rating six stars out of ten है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरे मूवी एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें मेरा वन के सब्सक्राइबर फैमिली पूरा करने के लिए। तो देर नहीं करते और बढ़ते अपनी मूवी एक्सप्लेनेशन की ओर। मूवी की शुरुआत होती है ईयर 1991 में, जहां पर हम एक छोटी सी बच्ची को देखते हैं जो उस वक्त अपने घर के स्टोर रूम में थी और वो उस वक्त चूहों को फीड कर रही होती है। और तभी वो सुनती है कि कुछ लोग उसके घर में घुस आए हैं और वो उसके ऊपर वाले कमरे में जा रहे हैं जो उसकी दादी माँ का कमरा था। और उसी समय वो वहाँ से कुछ चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनती है और बस तभी स्टोर रूम की छत से खून टपकने लगता है और शायद से उसकी दादी माँ को किसी ने मार डाला था। और ये एक्सपीरियंस एक छोटी सी बच्ची के लिए काफ़ी ज़्यादा ट्रॉमेटिक था। और फिर हमें तीस साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम उसी बच्ची को देखते हैं जो अब बड़ी हो गई है और उसका नाम बीट्रिक होता है और वो उस वक्त अपने पेरेंट्स के साथ रह रही होती है और उसकी एक छोटी सी बच्ची भी होती है जिसका नाम हैना होता है और वो अब भी उसी घर में रह रही होती है जिस घर को हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा हुआ होता है। और अगर हम उस घर के आसपास के वातावरण और साइट के बारे में बात करें तो, तो वो घर जंगलों के बीचों बीच था और उसके कुछ ही दूर पर एक पीट बॉग यानी एक दलदल जैसी एरिया थी जो नेदरलैंड्स में पाई जाती है। और बीट्रिक तब रास्ते में आते समय एक बैगमैन को देखती है जो इसी नाम से फेमस था और क्यों ये हम देख ही सकते हैं कि उसने अपने पूरे बॉडी पर बैग्स टांगे हुए थे। और तब घर पहुंचने के बाद बीट्रिक के फादर उससे पूछते हैं कि क्या उसने कहीं पर बैगमैन को देखा है, क्योंकि कुछ लोग उसे ढूंढते हुए आए हैं क्योंकि उसने बॉग में कुछ गहरे गड्ढे खोदे हुए हैं जिसमें उन्हें कुछ स्ट्रेंज चीज़ें मिली हैं। और फिर हम बैगमैन को देखते हैं जो अंधेरे में गड्ढा खोदे ही जा रहा होता है और वो तब वहीं पर कुछ देख लेता है और वो शौक में खड़े खड़े वहीं पर मर जाता है गड्ढे में ही। तब दूसरे दिन लोगों को उसकी लाश मिलती है और लोगों को उसके खोदे हुए गड्ढों में कुछ औरतों की डेड बॉडीज मिलती हैं जो अब आर्कियोलॉजिस्ट के इंक्वायरी का एक विषय बन चुका था और इसलिए वो लोग भी तब वहाँ पर आ जाते हैं उसी दिन और उन्हें पता चलता है कि वो लाशें वर्षों से ज़मीन में दफन थी लेकिन फिर भी वो डिकम्पोज नहीं हुई थी, जो बात सबको हैरान कर देती है और इसलिए वो सब तब उसके पीछे की वजह के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं। और उस आर्कियोलॉजिस्ट टीम के हेड का नाम जॉनस होता है जो काफ़ी ज़्यादा रेप्यूटेड था और उस फील्ड में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड और वो इस डिस्कवरी से काफ़ी ज़्यादा अम्यूज्ड था। दूसरी ओर रात में घर पर बीट्रिक की माँ को किसी तरह का अटैक आ जाता है जिसकी वजह से वो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा चिंतित हो जाती है।
और तभी वो खिड़की से बाहर अपने गार्डन में किसी को खड़ा देखती है, जिससे पूरा घर डर जाता है। और उस वक्त बीट्रिक के फादर को लगता है कि जॉनस की टीम का ही कोई मेंबर उनके घर के आसपास टहल रहा है और इसीलिए वो दूसरे दिन जॉनस से इसके लिए झगड़ा करने लगते हैं कि वो अपने टीम मेंबर्स को संभाल कर रखे और उनके घर के आसपास ना भटके। लेकिन जॉनस तब उनकी लैंग्वेज नहीं समझ पाता। तब बिट्रिक वहाँ पर आकर उसे सरल भाषा में सब कुछ समझा दी है ताकि जॉनस को बुरा ना लगे। और बिट्रिक को वो भाषा इसलिए आती थी क्योंकि वो बहुत सालों तक न्यूयॉर्क में रह चुकी थी, इसलिए वो जॉनस को वो सब कुछ समझा पाई थी। और उसके बाद ही वो अपनी माँ को हॉस्पिटल लेकर जाती है। जहाँ पर वो डॉक्टर उन्हें बताती है कि बीट्रिक की माँ अनप्रोसेस्ड ट्रॉमा से जूझ रही है, जो अब उनके ब्रेन के साथ साथ अब उनके बॉडी पर भी शो करने लगा है। लेकिन उसकी माँ नहीं चाहती थी कि बीट्रिक उनका इलाज करवाए और वो बीट्रिक को ये दिखाने की कोशिश करती है कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है। और यहाँ घर पर बीट्रिक के फादर पूरे गार्डन में कैमरा, ट्रैप्स वगैरह लगा रहे थे सिक्योरिटी के लिए, ताकि रात में वहाँ कोई भटके तो उन्हें पता चल जाए। और तब उसी रात बीट्रिक की मुलाकात वापस जॉनस से हो जाती है एक कैफ़े में और दोनों की अच्छी खासी दोस्ती भी हो जाती है। जॉनस उस वक्त बीट्रिक से बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड था और वो तब बीट्रिक के बारे में जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक भी था। तब बीट्रिक उसे अपने फैमिली हिस्ट्री के बारे में बताती है कि वहाँ के लोग तो उनकी फैमिली से कोई रिलेशन रखने से भी डरते हैं, क्योंकि लोग ऐसा मानते हैं कि उनकी फैमिली कर्स्ड है। और ऐसा इसलिए क्योंकि बीट्रिक के हस्बैंड नील की डेथ हो गई थी और उसकी दादी माँ को भी किसी ने मार डाला था, जिसके बाद से ही उसके फादर अल्कोहलिक हो गए थे और तब से ही उसकी माँ भी इमोशनलेस हो गई और अब तो वो किसी अननोन बीमारी से जूझ रही है जो बिल्कुल सीजर अटैक जैसा है और डॉक्टर ने उन्हें थेरेपी लेने के लिए भी रिकमेंड किया हुआ है। दूसरे दिन हम बीट्रिक को हैना के स्कूल में उसकी प्ले की तैयारी कराते हुए देखते हैं और जो एडविन नाम का लड़का होता है वो बीट्रिक के म्यूज़िक को रिजेक्ट कर देता है, खास तौर से शायद इसलिए क्योंकि बीट्रिक पहले उसकी बैंड पार्टनर थी और अब वो उसे इग्नोर करने लगी थी क्योंकि शायद अब उसे जॉनस में इंटरेस्ट आने लगा था। रात में बीट्रिक के फादर गार्डन में ही बैठे रहते हैं सिक्योरिटी गार्ड की तरह, लेकिन तब भी एक राडू नाम का आदमी जो जॉनस का ही एक कॉलिग था वो उनके घर में घुस आता है दूध पीने के बहाने और उसके पास एक शार्प नाइफ होती है और वो उस वक्त जैसे अपने वश में ही नहीं था क्योंकि वो रो रो कर कहे जा रहा था कि वो ये करना नहीं चाहता है, लेकिन कोई उससे ये करवा रहा है और वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंजली बिहेव करता है जैसे उसे किसी ने पॉजेस किया हो। और तब वो अपने आप को संभाल नहीं पाता और बीट्रिक की माँ पर अटैक कर देता है उसी नाइफ से उन्हें मारने के लिए। लेकिन सही समय पर बीट्रिक के फादर वहाँ पर आ जाते हैं और आडू को हिट करके उसे बेहोश कर देते हैं, जिसके बाद पुलिस उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है। और दूसरे दिन जॉनस इस न्यूज़ को सुनकर हैरान रह जाता है और इसलिए तब वो बीट्रिक के घर आता है उनका हाल पता लेने के लिए।
तब जॉनस उनसे कहता है कि राडू तो इतना सीधा साधा इंसान था कि आज तक तो उसने एक मक्खी तक नहीं मारी, तो उसने ये कैसे कर दिया, और ये बात उसकी समझ से बिल्कुल परे था। और उन दोनों इंसिडेंट के बाद से बिट्रिक के फादर भी वहाँ से जाना चाहते थे क्योंकि उन्हें वहाँ पर कुछ ठीक नहीं लग रहा था, लेकिन बिट्रिक की माँ वो घर छोड़कर नहीं जाना चाहती थी और तभी उसी वक्त वो वहीं पर बेहोश होकर गिर जाती है। नेक्स्ट सीन में हम बिट्रिक को हॉस्पिटल में देखते हैं जो अपनी माँ का चेकअप करवाने के लिए आई थी और वो तब उसी हॉस्पिटल में राडू और उसके फैमिली को देखती और वो तभी नोटिस करती है कि राडू का बेटा उसे बड़ी वियर्डली एक टक देखे ही जा रहा था और कुछ ही समय बाद तो वो बिट्रिक का पीछा करते हुए उसके पीछे एलिवेटर में भी घुस जाता है और बिट्रिक की तरफ अपना हाथ बढ़ाता है और वो उसके हाथ को थाम कर रोमेनिया में कहता है नुआ मुरीद, जिसके कुछ ही सेकंड बाद वहाँ की लाइट्स फ्लिकर करने लगती है और बिट्रिक को तब अपने पीछे खड़ी एक डरावनी सी परछाई दिखाई देती है, जिसे देखकर बिट्रिक बिल्कुल डर जाती है और वो तुरंत ही वहाँ से निकल आती है। और तब उसे वहीं हॉस्पिटल के बाहर वापस से जॉनस मिल जाता है, जो उसे बताता है कि राडू ने भी बॉग में कुछ गड्ढे खोदे हुए हैं जिसमें से उन्हें कुछ और औरतों की लाशें बरामद हुई है जो डिफरेंट एरा से बिलोंग करती हैं। और इसके बाद बिट्रिक जब सर्च करती है नुआ मुरीद का मीनिंग, तब उसे पता चलता है कि नुआ मुरीद का मीनिंग she never dies होता है, मतलब वो कभी नहीं मरती। और इसके बाद बिट्रिक अपनी माँ को घर पहुंचाकर जॉनस से वापस मिलने के लिए आ जाती है क्योंकि उसे लगता है कि उसकी फैमिली और उन लाशों से कोई कनेक्शन है। और तब वहीं पर उनकी मुलाकात होती है मीशा के फादर से, जिसकी बेटी की डेथ उसी तरह से हुई थी कुछ समय पहले ही। और क्योंकि उनके पूर्वज एक साइकिक थे, वो पावर्स अब भी उनमें मौजूद थी, हालांकि वो उस फील्ड में नहीं थे क्योंकि उन्हें पिसी कल्चर पसंद था, लेकिन फिर भी वो मीचा की आत्मा की हेल्प से ये जान पाए थे कि मीचा किसी की विस्परिंग की आवाज़ सुन पाता था बॉग में, जिसे गड्ढा खोदने के लिए बोल रहा था। और वो उनसे हेलन नाम की एक लेडी के बारे में भी जिक्र करता है और वो बिट्रिक को लेजेंड फेकी के बारे में भी बताता है जो उनके बेटे के डेथ से लिंक्ड है। जिसके बाद बिट्रिक और जॉनस वापस से घर लौटने लगते हैं। बिट्रिक तब जॉनस से रास्ते में जिद करने लगती है कि वो उन औरतों की लाशों के बारे में उसे कुछ पता है, लेकिन जॉनस उसे नहीं बताता क्योंकि बिट्रिक तो पहले से ही पिछले रात के हादसे से ट्रॉमेटाइज थी। तब बिट्रिक को उसके बारे में बताकर उसे और चिंता में नहीं डालना चाहता था। तब बिट्रिक उससे झगड़ा करने लगती है और कार से तुरंत ही उतर जाती है, लेकिन कुछ ही देर बाद बिट्रिक का मूड बदल जाता है और तब दोनों वहीं बॉम्ब में ही इंटीमेट होने लगते हैं। नेक्स्ट सीन में हम जॉनस को आर्कियोलॉजिकल टैंक्स में जाते हुए देखते हैं, जो कॉलिंग सोंजा उसे बताती है कि जितने भी लाशें उन्हें मिली हैं उन सारी औरतों का गला वर्टिकली कटा हुआ है और उनकी जांच करते करते उनकी कॉलेज की तबीयत खराब हो गई है, लेकिन कोई भी उस पर गौर नहीं करता। और जॉनस तब उन लाशों की जांच और आगे जारी ही रखता है, ये पता करने के लिए कि कहीं वो सारे मर्डर्स लेजेंड फेकी से लिंक्ड तो नहीं है। और वो आगे अपने कॉलेज से लेजेंड फेकी के बारे में पता करने के लिए बोलता है। तब सोंजा इंटरनेट पर फेकी की स्टोरी को जॉनस से बताती है, जो आगे हमें बीट्रिक की बेटी हैना के स्कूल प्ले के माध्यम से पता चलता है।
यहाँ पर सदियों पहले एक राजा हुआ करता था जिसका नाम वॉल्टर था और उसकी वाइफ का नाम हेलन, जिसके पास अपार संपत्ति थी, लेकिन बाकियों को दो वक्त की रोटी के लिए भी स्ट्रगल करना पड़ता था। वॉल्टर की खातिरदारी करने के लिए उसके घर में दर्जनों नौकर काम किया करते थे और उन्हीं नौकरों में से एक लड़की थी फेकी। और क्योंकि फेकी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी, वॉल्टर की उस पर बुरी नज़र पड़ जाती है और वो तब फेकी के साथ फिजिकल रिलेशंस भी डेवलप करने लगा। लेकिन ये बात ज़्यादा दिनों तक छिपी नहीं रह पाई क्योंकि फेकी एक दिन प्रेग्नेंट हो गई और जब ये बात हेलन को पता चली, उसने अपने हस्बैंड को इसके लिए नहीं ब्लेम किया, बल्कि वो रूमर्स फैलाने लगी कि फेकी ने वॉल्टर पर जादू टोना किया है उसे अपने वश में करने के लिए। और वो तब ये बात जनता में फैला देती है कि फेकी एक witch है, ताकि वॉल्टर की इमेज जनता के बीच बनी रहे और वो फेकी को कारागार में डलवा देती है उसे सज़ा दिलवाने के लिए उसी हालत में। और फेकी को तब उस दिन उस चीज़ के लिए सज़ा मिल रही थी जो गलती उसने करी ही नहीं। और फेकी तब कारागार में ही गॉड से प्रे करने लगती है इंसाफ के लिए, लेकिन उस वक्त गॉड तो उसके प्रेयर्स नहीं सुनते, पर कोई और ही सुन लेता है, pagan god, जिनका नाम MOLOCH है, जो गॉड ऑफ child sacrifice के लिए जाने जाते हैं, और वो राज़ी हो जाते हैं फेकी को इंसाफ दिलाने के लिए। लेकिन हर चीज़ की कीमत होती है, इसलिए फेकी तब ईदन गॉड से डील करती है कि वो अपने आप को sacrifice कर देगी और वो बस हेलन को सज़ा दिलाने में उसकी मदद कर दे। और MOLOCH तब इस मदद के बदले फेकी के अनबॉर्न चाइल्ड को क्लेम करने की शर्त रखते हैं और वो कहते हैं कि उसका ये प्रतिशोध उसके लिए केश की तरह है जिसमें उसकी आत्मा इमोर्टल हो जाएगी और ये इतिहास बार बार दोहराई जाती रहेगी, पीढ़ी दर पीढ़ी, और आगे की जनरेशन भी इस प्रतिशोध की आग में झुलसते ही रहेंगे। और उस वक्त फेकी अपने आगे के अंजाम को नहीं सोचती और बदले की आग में इसके लिए मान जाती है और वो तब MOLOCH गॉड के साइन को अपने माथे पर एनग्रेव कर लेती है। और जब हेलन उससे माफ़ी मंगवाने के लिए उसके पास आती है तब फेकी माफ़ी मांगने से इनकार कर देती है और वो उसी वक्त अपने गले को वर्टिकली काट लेती है और उसी शर्त से हेलन के शरीर पर पूर्ण रूप से फेकी की आत्मा का कब्जा हो जाता है। और ये बात तो किसी को पता ही नहीं थी, इसलिए हेलन के शरीर से फेकी ने शासन किया और नगर में वापस से खुशहाली लौट आई। और इसीलिए वहाँ के लोग फेकी को एक हीरोइन की तरह सेलिब्रेट करते हैं। और बेचारी हेलन की आत्मा वाव में विस्पर कर करके लोगों से लाशें खुदवाती है। तब बीट्रिक को फेकी की स्टोरी खुद से कनेक्टेड लगती है हैना के पास में वो ड्राइंग देखकर। और तब घर लौटते समय वो अपने फादर को ट्रैप्स वगैरह लगाते हुए देखती है ताकि कोई भटकता प्राणी उनके घर तक ना पहुंच पाए। बीट्रिक तब वापस से मीचा के फादर के पास जाती है ताकि वो उसकी मदद कर सके। वो तब कुछ सेंसिटिव वाइब्रेशन से बीट्रिक की हेल्प करते हैं कि वो अपने पास्ट में जा सके। और बीट्रिक को तब याद आता है कि उसकी दादी का भी मर्डर वर्टिकली गला काट कर ही हुआ था, मतलब ये कर्स सचमुच में उनकी फैमिली में एग्जिस्ट करता है और उन सारी औरतों को फेकी ने ही पॉजेस करके मारा था। और ये साइकिल हर तीस साल बाद रिपीट होती है जब MOLOCH उनके बॉडीज़ को क्लेम करने के लिए आता है, इसलिए वो डेड बॉडीज़ कभी भी नहीं सड़ती। और अब शायद अगली बारी बीट्रिक की माँ की थी।
इसलिए बीट्रिक तब पहले उन लाशों के पास जाती है कंफर्म करने के लिए कि क्या उन लाशों का भी गला वर्टिकली कटा हुआ है। और जब वो ये देख लेती है तो वो सोंजा से कहती है कि उसकी फैमिली डेंजर में है। और तब इसके बाद वो घर छोड़कर भागने की तैयारी करती है और अपने माँ को भी तैयार होने के लिए बोलती है। लेकिन उसे नहीं पता था कि ये उसकी सबसे बड़ी गलती थी अपनी माँ को बचाना। सीन शिफ्ट होती है और हम बीट्रिक के फादर को गार्डन में देखते हैं, जिसके सामने अचानक से बहुत सारी औरतों की आत्माएं आ जाती हैं। और उनके लिए ताजुब की बात यह थी कि उन्हीं आत्माओं के बीच बीट्रिक की माँ की आत्मा को भी वो देख पाते हैं और तभी उन औरतों की विस्पर से वो पॉजेस हो जाते हैं। दूसरी तरफ जोनस और सोंजा टाउन में लेजेंड फेकी के ट्रेडिशनल फेस्ट को सेलिब्रेट करते हुए देखते हैं लोगों को। और सोंजा तब जोनस से बीट्रिक के बारे में बताती है कि वो टेंट में आई थी उसे ढूंढते हुए, और जोनस वो बात सोचकर डर जाता है कि कहीं ये फिश वाले ही लोग तो MOLOCH के लिए उन औरतों को sacrifice तो नहीं करते, इसलिए वो जल्दी से बीट्रिक के घर जाने के लिए निकल पड़ता है। और यहाँ घर पर बीट्रिक के फादर पॉजेस हो चुके थे, इसलिए बीट्रिक तब हैना को बचाने के लिए उसे स्टोर रूम में बंद कर देती है। तभी वो देखती है कि उसके फादर उसकी माँ को मारने की पूरी कोशिश कर रहे थे, इसलिए वो उन्हें बचाने के लिए अपने फादर को ही हिट करके उन्हें बेहोश कर देती है। लेकिन उसकी बात से ही बीट्रिक ही वहां से गायब हो जाता है। और जब बीट्रिक के फादर को होश आता है वो बीट्रिक को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, लेकिन अचानक से बीट्रिक की माँ बीट्रिक के फादर को धोखे से गले में फंदा डालकर उन्हें लटकाकर उन्हीं पर मार डालती है। और हम देख पाते हैं कि वो उस वक्त पूरी तरह से पॉजेस। और फिर हम उन्हें फेस्ट वाले कुछ लोगों को घर में आते हुए देखते हैं और उस वक्त बीट्रिक को बेड पर बांध कर रखा गया था और वो MOLOCH गॉड के गेटअप वाले लोग कुछ मंत्रास चैंट कर रहे होते हैं। तभी बीट्रिक की माँ एक ब्लेड से बीट्रिक के सामने ही अपना गला काट कर मर जाती है। उनके गिरने के बाद फिर वहां से निकलती है फेकी की आत्मा, जिसने उनसे वो सब कुछ करवाया था। और बीट्रिक जैसे ही उन्हें देखती है बीट्रिक को भी उसकी माँ की तरह ही सीजर अटैक आ जाता है। से शिफ्ट होता है और हम जॉनस को देखते हैं जो आकर बीट्रिक और हैना को वहां से आज़ाद करता है, जिसके बाद हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है। और उस वक्त जोनस ने बीट्रिक को कैफे में मिलने के लिए बुलाया था और वो चाहता था कि बीट्रिक उसके साथ में मूव ऑन कर जाए उस घर से, लेकिन बीट्रिक भी अपनी माँ की ही तरह उस घर को छोड़कर जाना नहीं चाहती थी और उसने तो अब अपना फेवरेट वायलिन भी बेच दिया था। और वो जोनस को अपने काम पर ध्यान देने के लिए बोलती है और बाकी सब कुछ वक्त पर छोड़ देने के लिए कहती है। और जाते जाते वो वहाँ से एक शुगर शैशे उठा लेती है और ये तब जॉनस देख लेता है और वो अचंभित हो जाता है क्योंकि ये काम तो उसकी माँ किया करती थी और असलियत में ये काम उसकी माँ का नहीं था बल्कि फेकी का था, क्योंकि वो एक सर्वेंट थी और छोटी मोटी चोरियाँ करना उसकी आदत थी। सीन शिफ्ट होता है और हम बीट्रिक को हैना के साथ घर पर देखते हैं और उसी दौरान बीट्रिक जब खिड़की की ओर देखती है तब हम देख पाते हैं कि बीट्रिक की आत्मा खिड़की के बाहर खड़ी होकर रो रही है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि अंदर जो हैना के साथ है वो बीट्रिक का ही शरीर है, लेकिन उसमें आत्मा फेकी की है।
क्योंकि जिस दिन बीट्रिक की माँ की डेथ हुई थी, फेकी ने उनके शरीर को sacrifice करके बीट्रिक के शरीर पर कब्जा कर लिया और उस दिन के बाद से ही फेकी ने बीट्रिक की आत्मा को उसके शरीर से बाहर निकाल फेंका। और उस वक्त बीट्रिक अपनी बेटी हैना की चिंता में रो रही होती है, क्योंकि तीस साल बाद उसके साथ भी वही होगा। और बीट्रिक इस आस में थी कि क्या पता हैना फेकी के उस कर्ज को तोड़ पाए और उसकी जान बच जाए, क्योंकि वो तो इसमें नाकामयाब ही रही। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों, इस पूरी मूवी में MOLOCH सेंचुरी से अपने वादे पर कायम था और वो फेकी के जरिए ही sacrifice लेते चला आ रहा था और शायद ही ये कभी रुकने वाला था। फेकी को अपनी प्रतिशोध की भारी कीमत चुकानी पड़ी थी और शायद ही वो कभी इससे आज़ाद हो पाएगी। पहले तो हेलन ने जो बुरा काम किया था उसके लिए वो गलत थी, लेकिन फेकी ने तो अब उससे भी ज़्यादा बुरे काम कर डाले थे। इसीलिए हेलन उस कर्स लूप को रोकने के लिए बॉग में आने वाले सारे आदमियों को अपनी कहानी विस्पर करती थी ताकि वो उस औरत के शरीर में मौजूद फेकी को ख़त्म कर डाले, ये कर्स टूट जाए, जैसे सब आदमियों के साथ में हुआ और बीट्रिक के फादर के साथ भी, और शायद अब वही चीज़ जॉनस के साथ में भी होने वाली थी, इसलिए वो अपने काम पर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा था। और जब वो फेकी को मारने के लिए आएंगे, फेकी उन्हें भी ख़त्म कर डालेगी। और शायद फेकी ने ही पीट्रिक के हस्बैंड नील को भी मारा था और शायद ये कर्स सदियों से सिर्फ पीट्रिक की ही फैमिली में था, तो हो सकता है कि वो हेलन की ही फैमिली ट्री से बिलोंग करती हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो फेकी की फैमिली ट्री से बिलोंग करती हो, क्योंकि MOLOCH को तो सिर्फ फेकी के ही बच्चे चाहिए थे। और यही इस मूवी में सबसे कंफ्यूज कड़ी है। तो उस मूवी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने दुश्मनों को भी माफ़ करना सीखना चाहिए, क्योंकि ये हमारी आत्मा की मुक्ति का एक ज़रिया है। क्योंकि उस दिन अगर फेकी MOLOCH की हेल्प ना मांगती तो वो आज़ाद होती। तो इसी के साथ हम अपने मूवी एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.